श्रीहरि। गीता के प्रत्येक अध्याय का तात्पर्य। गीता अध्याय से निष्कर्ष ज्ञातुमिच्छति ये जना। तय सुखपूर्वकम ग्राह्यस्तत् लिख्यते। तेरहवां अध्याय। संसार में एक परमात्म तत्व ही जानने योग्य है। उसको जरूर जान लेना चाहिए। उसको तत्व से जानने पर जानने वाले की परमात्मा तत्व के साथ अभिन्नता हो जाती है। जिस परमात्मा को जानने से अमरता की प्राप्ति हो जाती है, उस परमात्मा के हाथ, पैर, सिर, नेत्र, कान सब जगह हैं। वो संपूर्ण इंद्रियों से रहित होने पर भी संपूर्ण विषयों को प्रकाशित करता है, संपूर्ण गुणों से रहित होने पर भी संपूर्ण गुणों का भोक्ता है, और आसक्ति रहित होने पर भी सबका पालन पोषण करता है। वो संपूर्ण प्राणियों के बाहर भी है और भीतर भी है तथा चर अचर प्राणियों के रूप में भी वही है। संपूर्ण प्राणियों में विभक्त रहता हुआ भी वो विभाग रहित है। वो संपूर्ण ज्ञानों का प्रकाशक है। वो संपूर्ण विषम प्राणियों में सम रहता है, गतिशील प्राणियों में गतिरहित रहता है, नष्ट होते हुए प्राणियों में अविनाशी रहता है। इस तरह परमात्मा को यथार्थ जान लेने पर परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। चौदहवां अध्याय। संपूर्ण संसार त्रिगुणात्मक है। इससे अतीत होने के लिए गुणों को और उनकी वृत्तियों को जरूर जानना चाहिए। प्रकृति से उत्पन्न सत्व, रज और तम, ये तीनों गुण शरीर संसार में आसक्ति, ममता आदि करके जीवात्मा को बांध देते हैं। सत्वगुण सुख और ज्ञान की आसक्ति से, रजोगुण कर्मों की आसक्ति से और तमोगुण प्रमाद, आलस्य एवं निद्रा से मनुष्य को बंधन में डालता है। रजोगुण और तमोगुण को दबाकर जब सत्वगुण बढ़ता है, तब अंतःकरण में रज तम के विरुद्ध प्रकाश हो जाता है। सत्वगुण और तमोगुण को दबाकर जब रजोगुण बढ़ता है, तब अंतःकरण में लोभ, क्रियाशीलता आदि सत्व तम के विरुद्ध वृत्तियां बढ़ जाती हैं। सत्वगुण और रजोगुण को दबाकर जब तमोगुण बढ़ता है, तब अंतःकरण में अविवेक, कर्म करने में अरुचि, प्रमाद, मोह आदि सत्व रज के विरुद्ध वृत्तियां बढ़ जाती हैं। इन गुणों की वृत्तियों के बढ़ने पर मरने वाला प्राणी क्रमशः ऊंचे, मध्य और नीचे के लोकों में जाता है। परंतु जो इन गुणों के सिवाय अन्य को कर्ता नहीं मानता, अर्थात संपूर्ण क्रियाएं गुणों में ही हो रही हैं, स्वयं में नहीं ऐसा अनुभव करता है, वो गुणों से अतीत होकर भगवत भाव को प्राप्त हो जाता है। अनन्य भक्ति से भी मनुष्य गुणों से अतीत हो जाता है। पंद्रहवां अध्याय। इस संसार का मूल आधार और इस संसार में अत्यंत श्रेष्ठ परम पुरुष एक परमात्मा ही है। इसको दृढ़तापूर्वक मान लेने से मनुष्य सर्ववित हो जाता है, कृतकृत्य हो जाता है। जिससे ये संसार अनादिकाल से चला आ रहा है और जिसको प्राप्त होने पर ये जीव फिर लौटकर संसार में नहीं आता, उस परमात्मा की खोज करनी चाहिए। ज्ञान नेत्र वाले साधक अपने आप में उस परमात्मा का अनुभव कर लेते हैं। वो परमात्मा ही सूर्य, चंद्रमा और अग्नि में तेज रूप से रहकर संसार में प्रकाश करता है। वही पृथ्वी में प्रवेश करके पृथ्वी को धारण करता है। वही रसमय चंद्रमा होकर पेड़, पौधे, लता आदि को पुष्ट करता है।
वही जठराग्नि बनकर प्राणियों के द्वारा खाए गए अन्न को पचाता है। वही सबके हृदय में रहने वाला, वेदों को बनाने वाला, वेदों को जानने वाला और वेदों के द्वारा जानने योग्य है। वो संपूर्ण संसार का पालन पोषण करता है। वो नाशवान संसार से अतीत और अविनाशी जीवात्मा से उत्तम है। वही लोक में और वेद में पुरुषोत्तम नाम से प्रसिद्ध है। उसको सर्वश्रेष्ठ मानकर अनन्य भाव से उसका भजन करना चाहिए। सोलहवां अध्याय। दुर्गुण दुराचारों से ही मनुष्य चौरासी लाख योनियों एवं नरकों में जाता है। अतः मनुष्य को गुण सदाचारों को धारण करके संसार के बंधन से, जन्म मरण के चक्कर से रहित हो जाना चाहिए। जो दंभ, दर्प, अभिमान, काम, क्रोध, लोभ आदि आसुरी संपत्ति के गुणों का त्याग करके अभय, अहिंसा, सत्य, अक्रोध, दया, यज्ञ, दान, तप आदि दैवा संपत्ति के गुणों को धारण करते हैं, वे संसार के बंधन से रहित हो जाते हैं। परंतु जो केवल दुर्गुण दुराचारों का, काम, क्रोध, लोभ, चिंता, अहंकार आदि का आश्रय रखते हैं, उनमें ही रचे पचे रहते हैं, ऐसे वे आसुरी संपदा वाले मनुष्य चौरासी लाख योनियों एवं नरकों में जाते हैं। सत्रहवां अध्याय। शास्त्र विधि को जानने वाले अथवा न जानने वाले मनुष्यों को चाहिए कि वे श्रद्धा पूर्वक जो कुछ शुभ कार्य करते हैं, उस कार्य को भगवान को याद करके, भगवान नाम का उच्चारण करके आरंभ करें। जो शास्त्र विधि को तो नहीं जानते, पर श्रद्धा पूर्वक यजन पूजन करते हैं, उनकी श्रद्धा, निष्ठा, स्थिति तीन प्रकार की होती है, सात्विकी, राजसी और तामसी। श्रद्धा के अनुसार ही उनके द्वारा पूजे जाने वाले देवता भी तीन तरह के होते हैं। जो यजन पूजन नहीं करते, उनकी श्रद्धा की पहचान आहार से हो जाती है, क्योंकि आहार, भोजन तो सभी करते ही हैं। अठारहवां अध्याय। मनुष्य मात्र के उद्धार के लिए उनकी रुचि, योग्यता और श्रद्धा के अनुसार तीन साधन बताए गए हैं, कर्मयोग, ज्ञानयोग और भक्तियोग, शरणागति। इनमें से किसी भी एक साधन में मनुष्य लग जाए तो उसका उद्धार हो जाता है। जो मनुष्य यज्ञ, तप और दान तथा नियत कर्तव्य कर्मों को आसक्ति और फलेच्छा का त्याग करके करता है एवं जो कुशल अकुशल कर्मों में राग द्वेष नहीं करता, वही वास्तव में त्यागी है। नियत कर्मों को करते हुए भी उसको पाप नहीं लगता और उसको कहीं भी कर्म फल प्राप्त नहीं होता। उसके संपूर्ण संशय संदेह मिट जाते हैं और वो अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है। ये कर्मयोग है। जो मनुष्य सात्विक ज्ञान, कर्म, बुद्धि, धृति और सुख को धारण करके कर्तृत्व भोक्तृत्व से रहित हो जाता है, वो अगर संपूर्ण प्राणियों को मार दे तो भी उसको पाप नहीं लगता। अपने स्वरूप में स्थित होने पर उसको पराभक्ति की प्राप्ति हो जाती है और उससे वो परमात्म तत्व को यथार्थ जानकर उसमें प्रविष्ट हो जाता है। ये ज्ञान योग है। मनुष्य भगवान का आश्रय लेकर संपूर्ण कर्तव्य कर्मी को सदा सार्गोपांग करता हुआ भी भगवत कृपा से अविनाशी पद को प्राप्त हो जाता है। जो मनुष्य भगवान के परायण होकर संपूर्ण कर्मों को भगवान के अर्पण करता है, वो भगवत कृपा से संपूर्ण विघ्न बाधाओं से तर जाता है।
जो अपने सहित शरीर मन इंद्रियों को भगवान में ही लगा देता है, वो भगवान को ही प्राप्त होता है। जो संपूर्ण धर्मों का आश्रय का त्याग करके अनन्य भाव से केवल भगवान के ही शरण हो जाता है, उसको भगवान संपूर्ण पापों से मुक्त कर देते हैं। ये भक्ति योग है।
दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी motivational स्टोरी सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।